Season two का फर्स्ट एपिसोड प्रीवियस सेकंड के लास्ट सीन से ही स्टार्ट होता है। यहाँ वॉल्टर और जेसी ड्रग्स देने आए हुए हैं टुको को। टुको का आदमी कुछ बोल देता है, यानी वॉल्टर को वो बोलता है कि तुम्हें पता रहना चाहिए तुम किससे बिजनेस कर रहे हो। तो तब टुको को गुस्सा आ जाता है और टुको उसे बहुत मारता है। गोंजो को वो टुको उसको बहुत मारने के बाद बेहोश जो होता है उसको गाड़ी में डालने को बोलता है। जेसी और वॉल्टर फिर अपने गाड़ी में बैठते हैं और वो बहुत डर चुके होते हैं। वॉल्टर सब चीज़ों को कैलकुलेट करता है कि 10 साल के लिए अपने फैमिली के लिए कितना खर्चा उसे आ सकता है, कॉलेजेस वगैरह सब चीज़ों का वो कैलकुलेशन करता है और वो कैलकुलेट करता है अगर 10-12 वीक्स भी वो इस तरह से 2 पाउंड्स मेथ सेल करते रहे तब भी ये इनफ होगा इस धंधे से बाहर निकलने के लिए। तभी टुको की गाड़ी वापस आ जाती है और जिसको टुको ने मारा हुआ होता है उसे ऑक्सीजन कम पड़ने लगता है। वो वॉल्टर को बताता है कि तुम बहुत ही इंटेलिजेंट हो, तो कुछ करो और इसको ज़िंदा बचाओ, पर वो वही मर जाता है। टुको गोंजो को वही लाश दफनाने को बोलता है। गांजो गाड़ी के नीचे उसे रख देता है। तभी वॉल्टर और जेसी जाने की कोशिश करते हैं। तब टुको उनको बोलता है कि तुम्हारा अब हो गया। वॉल्टर घर आता है और वो बहुत डरा हुआ होता है। वो डायरेक्टली टीवी ऑन कर लेता है। स्काइलर जब वॉल्टर घर आता है तो उसे पुकारती है पर वो सुनता ही नहीं, उसे सुना ही नहीं देता। वॉल्टर स्काइलर के गले लग जाता है और वही रोने पड़ता है। वो स्काइलर से ज़बरदस्ती करने की कोशिश करता है। स्काइलर उसे हटाती है और फिर वॉल्टर बैकयार्ड में जाके बैठ जाता है। स्काइलर नाराज़ होकर उसके बोल उसे बोलती है कि मुझे पता है कि तुम बहुत परेशानी में हो, पर फिर भी तुम ये सब मुझ पर नहीं निकाल सकते। जेसी को सेफ नहीं लग रहा होता है तो इसलिए वो एक गन भी बाय कर लेता है। नेक्स्ट सीन में हमें वॉल्टर और जेसी जेसी के हाउस पर दिखते हैं। जेसी घबरा रहा होता है और वो वॉल्टर को बोलता है अब हम मर चुके हैं, वो हमें मार देगा, क्योंकि रात में मुझे 8 बार कॉल आया था और हर बार कोई वहाँ से बोल नहीं रहा था और एक कार, ब्लैक कार घर के बाहर भी थी। हमने अभी अभी एक मर्डर विटनेस किया है और हम एक लूज एंड्स है। अगर हमने किसी को बता दिया तो टुको को जेल भी हो सकती है, इसलिए हमें मारना ही एक सॉल्यूशन उस पर है। वो बोलता है कि टुको अब डिसाइड कर रहा होगा कि ठीक है कि ये अच्छा मैथ बना लेते हैं, पर क्या ये किसी को बताएंगे, और अगर उसने डिसाइड कर लिया कि हमें मारना है तो हम मर जाएंगे।
जेसी फिर गन टेबल पे रखता है। वॉल्टर उससे पूछता है कि इससे करने वाले हो। वॉल्टर पूरा प्लान उससे पूछता है कि क्या उसे तीन गोली मारोगे या दो गोली मारोगे, और उसके साथ हमेशा गोंजो रहता है, तो गांजो का क्या करोगे। वॉल्टर उसे फिर बताता है कि ये ज़रा कॉम्प्लिकेटेड है, या हमें एक डीप प्लान बनाना पड़ेगा अगर उसे मारना होगा तो, ये इतना आसान नहीं है। नेक्स्ट सीन में हमें मरी स्काइलर को एक वॉइस मैसेज छोड़ती हुई दिखती है और स्काइलर उसे पूरी तरह से इग्नोर करती हुई दिखती है, क्योंकि मरी ने एक चुराया हुआ टियारा उसे गिफ्ट किया था और उससे मर स्काइलर पकड़ी जाने वाली थी और मरी ने फिर एडमिट भी नहीं किया था, इसलिए अब स्काइलर उसे बात नहीं करना चाहती। ये हैंक को पता चल जाता है। बाद में हैंक और मरी दोनों घर के बाहर आते हैं। घर के बाहर आने पर हैंक मरी से बोलता है कि तुम्हारे जो सेशन है तुम्हारे साइकोलॉजिस्ट से, तो अभी भी वो एट वीक्स बाकी है, तो तुम्हें वो पूरे करने पड़ेंगे। मरी उसे इग्नोर कर कर चली जाती है। एक पड़ोसी बच्चे की गाड़ी भी मरी के कार के नीचे आ जाती है और वो कुचल जाती है। नेक्स्ट सीन है हैंक के ऑफिस में। हैंक को वो फुटेज मिल चुका होता है जिसमें वॉल्टर और जेसी मेथलमीन चुरा रहे थे। उन्होंने फेस कवर किया होता है, तो उनका एक गेस ऐसा होता है कि ये कॉलेज स्टूडेंट होंगे, क्योंकि ये डायरेक्टली साइंटिफिक तरीके से कुक कर रहे हैं। नेक्स्ट सीन में जब वॉल्टर घर आता है तब तभी उसे भी एक ब्लैक गाड़ी दिखती है उस पर सर्विलेंस करते हुए। वो बहुत पैरानॉइड हो जाता है और खिड़की से भी बार-बार उस गाड़ी को देखता रहता है। रात भर वो खिड़की पे ही खड़ा रहता है और वही जगता है। वॉल्टर फिर से जेसी के घर आता है और वॉल्टर जेसी से पूछता है कि तुमने कभी टुको को मेरा एड्रेस, मेरा नाम या कुछ बताया होगा, उसके एसोसिएट को, गोंजो को या जो मर चुका है उसे मेरा नाम बताया था, क्योंकि वो मेरे अभी घर पर सर्वेलेंस रख रहा है। जेसी बोलता है कि उसके बहुत अच्छे सोर्सेस है तो वो कुछ भी कर सकता है। जेसी डर के बोलता है कि अभी तो वो हमें मारने वाला है, क्योंकि हम पर वो अभी सर्वेलेंस रख रहा है, तो अब हम मरने ही वाले हैं। वॉल्टर एक बीन्स जेसी को दिखाता है और उसे बोलता है कि ये पॉइजनस बीन्स है, इसे हम पॉइजन बनाएंगे और टुको को देंगे, इससे टुको का डेथ एक नेचुरल कॉज लगेगी और हम पर कोई शक भी नहीं करेगा। नेक्स्ट सीन में हैंक स्काइलर के घर आता है और स्काइलर को पूछता है कि क्यों वो मरी से बात नहीं कर रही। उस पर स्काइलर हैंक को सब बता देती है। हैंक उसे बोलता है कि इसलिए वो साइकेट्रिस्ट के पास भी जा रही है और हम एज ए फैमिली उसे सपोर्ट करना चाहिए। इस पर स्काइलर ही भड़क जाती है और वो बोलती है कि मैं एट मंथ्स प्रेग्नेंट हूँ और मुझे पता भी नहीं था कि ये बेबी मुझे होने वाला है।
मेरा बेटा पैरालाइज्ड है और मेरा हस्बैंड अब मरने वाला है, तो सपोर्ट मरी को मुझे करना चाहिए। मरी हमेशा मेरा अटेंशन ले जाती रही है और वो रोने लगती है। हैंक उसे समझ लेता है। वॉल्टर केमिकल प्रोसेस करके पॉइजन बना देता है और पॉइजन को मेथ में डाल देता है। तभी वॉल्टर को हैंक का कॉल आता है। वो स्काइलर और उसकी विजिट के बारे में बोलता है। तभी हैंक उसको एक मर्डर सीन का फोटो भेज देता है। वो मर्डर गोंसो का होता है। हैंक को वो मर्डर सिर्फ फनी लगता है, इसलिए वो वॉल्टर को भेज रहा होता है। हैंक उस फोटो को देखकर और भी डर जाता है। अब गोंसो भी मर गया, इसका मतलब टूको अब उन्हें ही मारने वाला है। जेसी भी अपनी गन निकाल लेता है और वॉल्टर जल्दी जल्दी में अपने घर जाता है। सब पैसे वो एक बॉक्स में बंद कर देता है और वो स्काइलर के पास बात में बैठा हुआ रहता है। तभी उसको जेसी का एक मैसेज आ जाता है। जेसी बाहर ही गाड़ी में बैठा हुआ रहता है। तब वॉल्टर उसे मिलने जाता है तो गाड़ी में पीछे टुको होता है और टुको वॉल्टर को गाड़ी में बैठने के लिए बोलता है और यही गाड़ी ड्राइव हुए हमें दिखती है और यही ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है।